हालो, नमस्ते, आजा हमीले बेडबग को समन्द में आध्यान गरने हो, बेडबग जसलाए उरूस वांचा, यसको साइन्टिफिक नेम साइमाक्स हेमिप्टेरस, बेडबग एक किसिम को ब्लड सकिंग एक्टो पारासाइट हो, आउने आजा पहला यसको क्लासिफिकेशन है यो बेडबग फाइलम और्थूपोड अंतरगत आउचन, ज्वेंटेद लेक्स, सेग्मेटेड बाड़ वाला एनीमल हो, क्लास इंशेक्टा आओ उर्थूपोड अंतरगत का मेजर गृूप अंतरगत हो, फ्शेक्टा माउने अनिमल सरूमाँ बोडी डिवाइन रीक्पो में देखेंचा. अंतरगत राखी को बेडबग, हेमी भने को हाफ, टेरा, संग रिलेटेद टॉर्म आउचन, और्थ आउचन, विंग्स, इन रोमा हाफ विंग, विंग हाफ तके होला, विंग हुदेनन, विंग को सटा मा विंग पैड देखेंचा, विंग पैड मात्र, जो एनिहरो, फ्लाइटलेस इन्सेट, उर्नन नो सकने, जिनस, सयमक्स, स्पसीज, हेमिप्टरस, जैसा दि सान्टिफिक ने हुना जांचा, सयमक्स, हेमिप्टरस, अत्वाल लेक्टॉलाइडियस पनी यहुदा इस्पसीज, विंग पैड जाउचन, विष्चु को करीब करीब हरे कंटी वाटर रिपोर्टे जास्तो होटल रूम्स हाउसेज, बैरेक्स, जेल, कॉर्ट्स, मैट्स, एट्सेट्रा, कॉर्ट्स वन्चन खाठर हो लाई, त्यहाँ गैप सरूमा लुके रबसने, मैट्स वन्चन चटाई लाई दे रिमेन हिदेन इन क्रैक्स ओफ वाल्स, फ्लोर, चेर्स, बेंच, एट्सेट्रा यहाँ यहाँ इमेज माँ थुप्रई श्यान श्यान बैट्बग लाई, शोफा को गैप माँ लुके का हेड़ना सक्छों यह सब लुके रबसे आचान, और मौका बेटाउना साथ इने रू ब्लट्सक दरने काम शुरू कर्चान यहाँ बेटबग को जेनरल फीचर यहाँ डाइग्राम मा रहना सक्छों यहाँ एक एक रिमेज देखे राए चो आमे राम्रोर डाइग्राम लिएको यहाँ बेटबग को बोडी अल्मोस्ट ओवल इन शेप अनि अल्मोस्ट ब्राउन कलर को यहाँ बोडी मा जुन डिफरेंट लाइनिंग सरु देखेंचा यह सब डिफरेंट डिविजन सरु मद्धे यह अगारी को श्यान पोर्शन यह बिच बला रिजन यहाँ थोराक्स बंचन र पछारी को यह सब अब्डोमें हेड मा अपियर ओफ कंपाउंड आइज श्यानो श्यानो द्रियोटा आखा देखेंचा अंद लाटल साइड माउथ पार्ट पार्ट पियर्सिंग अंड सकिंग टाइब जुन तला तिरा बेंट घराएको तेसले यह डाग्राम मा देखेंचा अनि आंटिनी फोर ज्वाइं बीच को मِّजो फोरेक्स अन मेटाथोरेक्स आन पोस्टेरियर मेताथोरेक्स सो yak ग्रुप को नाम ओर्डर हैमिप्टेरा राखिया को थोराक संगा तलतिरा टायच भय को थ्री पियर्स आप ज्वाइंटर लेग्स अनि लेग्स हरू स्यानो फास्ट मुवमेंट को लागी स्विट्या को अब्डोमेन अब्डोमेन मां डिफरेंट सेग्मेंट सरू देखियंचा अनि अब्डोमेन अत्वा बोडी को मार्जिन मां हर्ने हो भने यहां फाइन हेयर सरू क्लियर्ली हर्ना सखियंचा So, Hairy Body Habit Bedbug is a blood-sucking ectoparasite host को body बंदा बाहरा पाशले Feeding upon human blood It is an uninvited bedfellow that serves as a carrier of several diseases Blood sucking को बेला मां different germs हरो body मां इंजग गराइधिने काम पनी गर्छन ये सरी रोग फेलाउने काम मां मदद पुनियाउने Like plague, typhiid, etc. It also attacks mice, rabbits, pigs, horses, etc. So, some hairy mammals तिनु लाइपनी अटाइग गर्छन It is nocturnal in habit राथी को पेला में active हुने Lying hidden in crevices Crevices बने को gap निउसो gap सरुमा लुकने So, hidden in crevices during day and being active at night So, called nocturnal It is often attracted by warmth and odor of the body Its body has a characteristic pungent odor The adult bug can live without food for a long time That may be up to one year Very interesting You animal Parasitic adaptation खूब राम्रो देखाऊंसा भोजन बिना पने एक वर्स सम्मा बाच न सकने So, एक चोटी राम्रडी Blood शक गर्न पायो बने निए लाम्रो समय संगा शर्वाइब गर्ना सक्षन Now, इसको morphology External features Shape, Size का कुड़ावर Body almost oval in shape Brown in color इसको length बने होगने Diagram तो खूब ठूलो देखा था Length मुस्किल ले 5 mm long और 3 mm wide So, in morphology मा We discuss the shape, size, color, apertures इत्याजी कुर हरू Here एक चोटी description Bed bug has a small oval and dorsal ventrally flattened body Body माथिर तोलावाटा Compressed Measuring about 5 mm long and 3 mm wide It is reddish brown in color and is covered with many small hairs Just here The body is divided into 3 parts Head, thorax and abdomen The head is short and broad It bears a pair of compound eyes Head ko side मां मी compound आई देख चोया A pair of short, four jointed antennae and piercing and sucking type of mouth parts Skin मां छिराउने रभ ब्लट सक गरने तो इस आपको mouth part देखें चा Similar to mosquito The maxillary and labial palps are absent in bedbugs यो mouth parts अंगा associated structures अंगा जो न मौस्किटो मां हुंचं यहां absent लेकिन चाओ The mouth parts form a three segmented beak held back under the head The thorax consists of three segments Prothorax, Mezothorax, Metathorax अहले जस्कस गरने को अहारी को Prothorax यो बीच वाला Mezothorax and posterior Metathorax The thorax bears three pairs of jointed legs खुटारू, तलावाता वेंटल साइबाता and a single pair of wing pads which are vestigial four wings reduced four wings The legs are strongly clawed and are suited for swift running fast running को लागी suitable cursorial movement देखावने The abdomen usually consists of seven segments इना काउटरा देखाईको इना ता एट सम्मले क्याचा Remember first and second दुबए ज्वाइन fused अगारी पतिको देखावने seven segments the posterior end of abdomen is more narrow and pointed in males male को केस मा ये पोस्टरें बरी narrow देखाईचा for depositing male sperms than in females female मा ते थी नारो देखाईचा आउने यहां life cycle bedbuck को life cycle देखाईचा in complete metamorphosis just three different stages in the life in complete metamorphosis in complete metamorphosis mosquito मा फोस्टरें एग larva pupa adult in complete metamorphosis in three different stages एग निम्फ एडल्ट एग निम्फ एडल्ट एग बात निष्क ने जुन हैचगर ने जुन फोर्मो तियो similar to adult एग निम्फ एडल्ट just tenotized stage breeding बर्षभरी ने हुने गर चन bedbuck मा बर्षभरी throughout the year depending upon the blood meal and climatic condition भोजन भेटनु परने condition suitable climate suitable होनु परने एगरो throughout the year breed गरने गर चन before mating mating एगरो मा अलिगती peculiar जहिंच peculiar के होता female ले mating भन्दा गारी female ले blood meal शगर्षण it is interesting to note that the male injures the copulatory apparatus through the exoskeleton of female and deposits the sperms into her hemo seal शो कुन ही particular aperture यूजन अगरे रहा body ko exoskeleton मा जहावट पनी male ले penetrate गर्षण and hemo seal body cavity माई sperms deposit गर देंच अनि तेसे sperms लाइ female ले आपनो egg life fertilize गरने हो so after fertilization the female lays 2 to 3 eggs per day and about 200 to 500 eggs during its life यूटा फिमेल ले आपनो जीवन काल मा दूई से देखी 500 जती एग रिलीज गरने गर्षण अनि एग डिस्चार्ज अतवा एग लेंग को rate 2 to 3 eggs per day so यू उसको breeding को संबन माई यहां जून इमेज आमें हरे रहाए चाम यहां बीचमा राखे को पडली white color को से तो से तो जुन elongated structure हो यू एशको एग हो अनि एग बाटन निसकने निम्फ निम्फ पनी transparent अल्मुस्टे से तो देखी रहाचा स्यान हो यह निम्फ blood sucking काम शुरू गर्चन अनि gradually grow गर्चन यह सब निम्फल स्टेज जरू चन लार्बल स्टेज निम्फ निम्फ स्ट्रक्चर को हिशाब ले इसमा सपे स्ट्रक्चर सरू एडल्ट जसते हुँँचान तरह यह स्यान हो रिप्रदक्टिव ओर्गन सरू डेबलप भायको हो देना शुरू मा यह अल्मोस्ट ट्रांस्परेनेंट बोडी निम्फ अल्मोस्ट म मा रिप्रदग रिखेंग स डार्क होदेजानेों बोडी पाड सरू जसके मा रिप्रदटीव ओर्गन सरू नि आनै लास्ट मा आयरा यो यो विंग पैड सरू चारू भड़प एग, निम्फ and then adult, आउने हाँ, एग्स, एग्स are elongated, cylindrical and pearly white, about measuring about one millimeter in length, these are led in cracks and crevices of cots, walls, etc. Sofa, अत्वा खाथ हरू को, gaps मा, wall को gap मा, crevices मा, cracking हरू मा, एग्लेंग को काम गरदेंचान, फिमलेंचान, एग्स hatch into nymph in about 6 to 17 days, almost 2 hafta, depending upon the temperature. The nymph is small, delicate, pale in color, पहलो कलर को देखेंचा, pale, cream color को भननो बेश, So, nymph पनी, transparent नहीं हो, small, delicate, एकदम ही कम जोर किशिम को, pale in color, and with thick antennae and stout legs, खुट आली बली हो देखेंचा, It is devoid of wing pads, याँ wing pads हुदेना, There are five nymphal stars, nymph stage, nymphal star, so five nymphal stars, and each takes up to three blood mills before every month. So, in your life, blood mill, continuously, regular interval, अनी इनीरो, बिस्तारे गुड़ गर्षन, Growth, अली, slow, development is slow, and it takes about one to four months, एक देखी, चार महिना, to become an adult. The wing pads appear only after the last moulting. Last moulting पची मात्र, wing pad देखेंचा, So, इनीरो को निम्फ, मा पाँच वड़ देखेंचा, five nymphal stars, यसको वर्थ, चार पड़क्त, मौल्टिंगर्षन कम्ति मा, मौल्टिंग भने को चेंज अफ़ स्कें, अनी adult, the entire life cycle completes in about two to ten months, दुड़ी देखी, चार जेनरेशन, पास हुँचन, इक्जाम मा बनाऊने हिसाब ले, हमी यो डाग्राम यूज़ गरने हो, यदि एक्जाम मा लाइफ साइकल बेडबग सोचन मने, एडल्ट ले दिएको एग देखाऊने, अनी एग बाटा निम्फ, यो एग, यो एडल्ट जासते ही सपय स्ट्रक्चर भायको, सपय लेस्ट डेबलप्ट, रिप्रदक्टिव ओर्गन सरु डेबलप्ट भायको, विस्तारे फीड गर्चन, ग्रो गर्चन, और हरेक माल्टिंग को लागे, इनले बलड मील चाहिए, चार पतक माल्टिंग, फाइव निम्फल स्टेजेज, और लास्ट माल्टिंग पछी यो निम्फ चाहिए, एडल्ट माँ चेंज होचा, और इसको डेमेज, तसता किसम का नुक्सान पुरियां हुचा तो, Bedbugs serve as a good vector for several pathogenic organisms, Bloodsuck तर गर्चन, disturb us during sleep, पंजन्ट बाइट, तर ब्लड सकिंग को बेला मा, different germs सरो, सार दिने काम गर्चन, इन्जेग गर्चन, So, serve as a good vector, carrier group मा काम गर्चन, थो प्रई pathogenic organism सरोग लागे, They suck blood and disturb humans during sleep, they puncture the skin, causing severe itching, burning and irritation of skin, पोल ने किसम को, irritation, skin मा, देखाउचन, इसको पंजन्ट बाइट ले गर्दा हुचा। Continued excessive biting by bugs may cause anemia, यदी बगले लगातार ब्लड सगर न पायो हने, फेरी अनेमिया, नर्वसनेश, इन्सोम्निया अनिज्रा वलाडी condition हरू आउचन, They also serve as carriers of a number of diseases like typhoid, relapsing fever, plague, etc. इन्यो, serious communicable diseases हरूँचन, According to a recent report, bedbugs may help in mechanical transmission of hepatitis B virus, यपनी, one of the lethal diseases. So, विमिन किसिम का disorders, इन्यो, रोग का किटाने हुडलाई, फैलाउने कामपनी गर्षन, Blood sucking तर गर्षनने, Control का सरीगरने, Control measures माऊचन, Once detected, all the cloths and beddings should be sent to laundry. इन्यो, लुके रभषन, तर इसाबले इन्यो, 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 आपाय हरूचन, सपई cloth र बेदिंग र लॉंड्री माँ पठावनु पढ़ने, Heat treatment भठी माँ राखे र स्टीम अंतरगत तिने रुको वासिंग गरने हो भने, भयका एक शरू मढ़ना जान चा, Spraying or Dusting the Insecticides, विशादी हरू को प्रियोग, जस्तो DDT, TIG20, in cracks and crevices of walls and furnitures, so use of kerosene oil in gaps, Fumigation with H-C-N, जुन लुके का, नीम शरूचन, एक शरूचन तियो किल गराऊना, तो fumigation पनी यहटा कारगर उपाय हूना सक्षन, Hydrogen Cyanide बाता धूँआ गर आएरा, तिसमा धूआ को घरूमा चाहे फरनिचर लाई राखने, Filling, Hiding, Places, जहान लुकने ठाउँचन तियो सब Fill Up गर देने, Sard and Cement-like material देने, So, यह ता किसम का उपाय हारूचन, Bed Bug कांट्रोल गरना, यह एक्टोपाड़ासाइटो, Body-Bandha बाहरा ने हूनचन, तो इसा आपले राखने राखने, लुकने ठाउँचन, आजला यह थीने, आउने वीडियो माँ और कोई Animal लिये रा, हामी छीटे भेटावला, धन्यवाद।